फिरोजबाद जैनगर से आनन विहार जा रही ट्रेन संख्या के S4 डिब्बे में हॉट एक्शन होने से रेल प्रशासन में हड कम मच गया आनन फानन में ट्रेन को हिरन गाव रेलवे स्टेशन पर आदा घंटा रोक कर हॉट एक्शन को ठीक करने का प्रयास किया गया मगर हॉट एक्शन को ठीक नहीं किया जा सका इसकी सुचना रेलवे का आना अधिकारियों को दी गए किसी तरह ट्रेन को टूनला रेलवे स्टेशन के प्लैटफॉर्म नंबर दो पर लाया गया सुचना के बाद मौके पर मौझूद रेलवे के आला अधिकारियों ने विचार विमर्श के बाद ट्रेन में मौझूद S4 बोगी को कटवा कर ट्रेन से अलग कराया इस बीच नौन स्टॉप जैनगर से आनन विहार जाने वाली ट्रेन टूनला रेलवे स्टेशन पर करीब देड़ घंटे से दो घंटे तक खड़ी रही बाद में S4 डिब्बे को अलग करने के बाद ट्रेन को गंतव्य के लिए रवाना कर दिया गया इस बीच ट्रेन में सफर कर रहे यात्रियों को भी भारी परिशानियों का सामना करना पड़ा क्योंकि एक और तो ट्रेन करीब दो घंटे तक पिटी वही S4 के यात्रियों को अन्य दो में शिफ्ट किया गया जिसके कारण ट्रेन में यात्रा कर रहे अन्य यात्रियों को भी भारी परिशानियों का सामना करना पड़ा फिल्हाल इस मामले में रेल प्रशासन कुछ भी करने को तयार नहीं है इस फोर एक कोच है उसमें बॉगी में कुछ कमी आ गई है उसली के कारण ट्रेन को रुका दिया है तो बॉगी अभी काटके हटाएगा तो तुर इसके बाद इंजन जोड़के तो फिर लेगागा इसके वजह से बहुत परिशानी भी हो रहा है अपिका इन से तुरें दिले हो दिले हो दिले हो